नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हमदर्द कंपनी का Qurs Asfar Ke Fayde के बारे में। और ये दवा उन लोगों के लिए है जिनका खून साफ नहीं रहता है, खून के खराबी से होने वाले रोग जैसे दांत, खाज, खुजली, Ekzima, pimples होना चेहरे पे या शरीर पर फोड़े फुंसी निकल रहा है, वैसे रोगों के लिए Qures Ashfar बहुत ही असरदार दवा है। आप बहुत सी दवाइयाँ खा चुके होंगे दोस्तों, मगर कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। तो इस वीडियो को पूरा देखें, आपकी सारी समस्या ठीक हो जाएंगी। दोस्तों, जो आप वीडियो में देख रहे हैं ये यूनानी कंपनी हमदर्द का बना हुआ एक हर्बल प्रोडक्ट है जिसका नाम Qures Ashfar है और 100% सेफ दवा है ये, और इसे जड़ी बूटियों से तैयार किया गया है। आपको मैं बताना चाहूँगा, जैसे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, जैसे गंधक, साइडा, सोदा खुर्दनी, इन सभी जड़ी बूटियों से मिलाकर तैयार किया गया है। दोस्तों आइए जानते हैं दोस्तों Qures Ashfar के फ़ायदे के बारे में और इस्तेमाल करने का तरीका और इसकी कीमत। Qures Ashfar के इस्तेमाल से हर प्रकार का एलर्जी रोग दूर होती है। अगर खून से आपको एलर्जी है तो इसके इस्तेमाल से खून को साफ रखता है और शरीर पर होने वाले फोड़े फुंसी को भी दूर करता है। अगर दोस्तों खून की खराबी से चेहरे पे पिंपल्स आ रहे हैं तो उसे भी ये क्या करता है, खून को साफ करता है और पिंपल्स को ठीक करता है दोस्तों Qures Ashfar के इस्तेमाल से। कुल मिला के देखा जाए तो दोस्तों खून साफ करने के लिए बहुत ही असरदार दवा है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस्तेमाल करने का तरीका। रोज़ाना सुबह शाम दो-दो गोली सेवन करें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा इसके इस्तेमाल से। इस दवा की कीमत की बात करूं तो ये 50 रुपये का आता है और इसमें 100 टैबलेट होते हैं। यानी आप इसको मार्केट से लेते हैं तो आपको 50 रुपया इसका एमआरपी है और इसमें 100 टैबलेट आते हैं दोस्तों। दोस्तों बेहतर रिजल्ट के लिए आप ब्लड प्यूरीफायर सिरप भी यूज कर सकते हैं, जैसे हमदर्द कंपनी का साफ़ी, रक्त सफ़ा और बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं, आप इसके साथ में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये दवाइयाँ आपको दोस्तों आसानी से दवा यूनानी दवा खाना पर मिल जाएगी। दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद करेंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, लोगों में शेयर करेंगे।
अगर कोई सवाल सुझाव है तो आप कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। Dosto Aaj Ki video में इतना ही। अगली वीडियो में कुछ और दवाओं की जानकारी देंगे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।